जी तो आज हम नाइकन के D5600 कैमरे का जो है वो टेस्ट करने वाले हैं, फोटोग्राफी का, वीडियोग्राफी का। तो यहाँ पर ये वाला कैमरा जो है नाइकन का एंट्री लेवल कैमरा है क्रॉप सेंसर में। तो यहाँ पर ये वाला कैमरा जो है उन बिगिनर्स के लिए जिनका बजट जो है वो काफ़ी कम है और वो इस बजट के अंदर भी फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी दोनों के लिए एक हाइब्रिड कैमरा जो लेना चाहते हैं, तो ये वाला कैमरा जो आंखें बंद करके जो बाय कर सकते हैं। तो नाइकन की जो 5000 वाली सीरीज है उसके अंदर ये वाला जो है सबसे लेटेस्ट कैमरा है, इसके अंदर आपको जो लेटेस्ट फीचर जो सारे मिल जाते हैं। तो आज हम इसकी फोटोग्राफी वीडियोग्राफी का टेस्ट करने वाले हैं। फर्स्ट नंबर पे आपको इसकी बेस्ट सेटिंग बताता हूँ, दूसरे नंबर पर जो टेस्ट करके देखते हैं आउटडोर में, तो यहाँ पर तीसरे नंबर पर इसके की फीचर बताता हूँ, चौथे नंबर पर आपको न्यू एंड यूज में प्राइस बताता हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो अब हम जो है नाइकन के डी छप्पन सौ कैमरा की जो है सेटिंग की बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले जो है आपने कैमरे को ऑन करने के बाद जो है दूसरे वाले ऑप्शन के अंदर आना है और यहाँ पर आने के बाद आपने सेट पिक्चर कंट्रोल को हमेशा से पोर्ट्रेट पे या स्टैंडर्ड के ऊपर जो आपने यूज़ करना है, ठीक है जी। उसके बाद कलर स्पेस को एस आर जी बी, इसके अलावा आपने जो एक्टिव लेआउट को हाई के ऊपर या एक्स्ट्रा हाई के ऊपर जो है रखना है। इसके बाद आपने आना है नीचे, इसके अलावा I S O जो है नॉइज़ रिडक्शन को आपने जो है नॉर्मल पे या हाई पे सेट करना है। उसके बाद जो है आपने ऑप्टिकल we are को हमेशा से ऑन रखना है। इसके अलावा मूवी सेटिंग की बात की जाए तो आपने जो है टेन एटी सिक्सटी फ्रेम के ऊपर जो है मूवी को शूट करना है, मूवी की क्वालिटी को आपने हाई रखना है। माइक्रोफोन की सेंसिटिविटी को आपने जो है नाइन या टेन के ऊपर जो रखना है। उसके बाद आपने विंड नॉइज़ रिडक्शन को हमेशा से आपने जो है ऑन के ऊपर रखना है और मैनुअल मूवी सेटिंग को आपने ऑन रखना है। तो यहाँ पर इमेज क्वालिटी आपने हमेशा से फाइन के ऊपर सेट करनी है, इमेज साइज को आपने हमेशा लार्ज के ऊपर रखना है और वाइट बैलेंस यहाँ पर आप जो ऑटो यूज़ कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर जो आपको कैल्विन जो है इसके अंदर नहीं देखने को मिलता।
तो यहाँ पर जो है नाइकन डी छप्पन सौ के टेस्ट में हमने जो है नाइकन का 85 five M M one point four lens जो है यहाँ पर यूज़ किया है सारे टेस्ट में। तो यहाँ पर सबसे पहले जो इस कैमरे के ऑटो फोकस को टेस्ट करने की ट्राई की है, तो यहाँ पर इसका ऑटो फोकस जो है वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, चाहे आप लाइव फोटोग्राफी करें चाहे आप जो है इसके व्यू फाइंडर के अंदर देखकर फोटोग्राफी करें, दोनों तरह से आपका फोकस जो है बहुत ज़्यादा एक्यूरेट होता है और काफ़ी अच्छा जो है फोकस हो जाता है। हालांकि इसके अंदर फोकस पॉइंट जो है वो कम है, थर्टी नाइन इसके अंदर जो है फोकस पॉइंट है, लेकिन फिर भी जो है इसका फोकस जो है काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट और काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। तो यहाँ पर दूसरे नंबर पर मैंने जो इस कैमरे की स्क्रीन को टेस्ट करने की ट्राई की है। यहाँ पर इसकी स्क्रीन जो है वो टच स्क्रीन है, इसका टच फोकस उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। इसकी टच स्क्रीन जो है उसका टच काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है, जिसकी वजह से आपका फोकस जो है बहुत अच्छे से हो जाता है। जैसे ही आप जो है फेस के ऊपर जो है वो क्लिक करते हैं, ये जो है फेस को ट्रैक करना स्टार्ट कर देता है। तो यहाँ पर इसके अंदर जो है फेस ट्रैकिंग भी मौजूद है, इसके अलावा थ्री डी ट्रैकिंग भी मौजूद है, जिसकी वजह से ये फोकस जो है काफ़ी अच्छे से ट्रैक कर लेता है और जिसकी वजह से आपके फेस की ट्रैकिंग और ज़्यादा अच्छी हो जाती है और आपका फोकस जो है काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट और काफ़ी ज़्यादा पिक्चर जो है शार्प निकल कर आती है। तो यहाँ पर जो हमने इस कैमरे के ब्लर एंड बुके को टेस्ट करने की ट्राई की है, तो यहाँ पर ये वाला कैमरा जो है क्रॉप सेंसर कैमरा है, लेकिन जैसे ही आप जो इसकी पिक्चर को देखेंगे जो अभी जो है बनने वाली है, आपको इसका ब्लर जो है एक जो है फुल फ्रेम कैमरे की तरह लगेगा। उसमें आप जो है लेंस अच्छा यूज़ कर सकते हैं, जैसा कि मैंने इसके साथ जो eighty five M M one point four लेंस जो है यूज़ किया है। आप कोई भी अगर अच्छा लेंस इसके साथ यूज़ करते हैं 50 एम एम वन पॉइंट एट या 85 एम एम वन पॉइंट एट या इसके अलावा सत्तर दो सौ इस तरह का कोई लेंस यूज़ करते हैं 2.8 वाला, तो आपको ब्लर एंड बुके बहुत अच्छा देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर जो मैंने इस कैमरे की कलर साइंस को टेस्ट करने की ट्राई की है, तो यहाँ पर इसके कलर जो है बहुत ज़्यादा लाइट निकल कर आते हैं और बहुत ज़्यादा ब्राइट निकल कर आते हैं। काफ़ी अच्छे जो है वो कलर टोन इसकी निकल कर आती है। यहाँ पर इसके अंदर जो कंट्रास्ट थोड़ा सा कम होता है, जिसकी वजह से इसकी कलर टोन जो है वो कुछ कैनन के कैमरास की तरह लगती है। लेकिन यहाँ पर जो इसकी कलर टोन मैंने जितने भी इसके क्रॉप सेंसर कैमरा यूज़ किए हैं नाइकन के, उसमें थोड़ी सी डिफरेंट है और काफ़ी अच्छी कलर टोन निकल कर आती है। यानी कि अगर कहा जाए क्रॉप सेंसर कैमराज में जिसकी कलर टोन सबसे अच्छी है तो nikon d5600 की कलर टोन जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी और एक्यूरेट निकल कर आती है। तो यहाँ पर जो इस कैमरे की पिक्चर क्वालिटी की बात की जाए तो इसकी पिक्चर क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है, जिससे मैं बहुत ज़्यादा इंप्रेस हुआ हूँ। यहाँ पर इसकी जो पिक्चर है वो ट्वेल्व एमबी से लेकर जो है आपको 15 एमबी के दरमियान जो है मिल जाती है, जहाँ पर आपके जो नाइकन के फुल फ्रेम कैमराज हैं उनके अंदर भी आपको जो है 10 से लेकर 15 एमबी के दरमियान जो है पिक्चर मिलती है। इस कैमरे को जो सेंसर है वो काफ़ी अच्छा है, जिसकी वजह से आपको पिक्चर क्वालिटी मिलती है, जो कि आपकी एडिटिंग में या प्रिंटिंग में आपको जैसे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। तो यहाँ पर जो है nikon d5600 से आप जो है लाइव फोटोग्राफी बहुत अच्छी कर सकते हैं। आपको पता है नाइकन में जो है लाइव फोटोग्राफी बहुत मुश्किल होती थी, खासकर DSLR में, लेकिन यहाँ पर जो है अगर 5600 की बात करें तो यहाँ पर जो है लाइव फोटोग्राफी बहुत अच्छी होती है, फोकस हर चीज़ जो है परफेक्ट निकल कर आती है। यहाँ पर हमने जो है सारी फोटोग्राफी जो है लाइव के ऊपर की है। अगर हमारा हैंड जो है किसी जगह पे थोड़ा शेक भी हुआ है और खुद ब खुद कैमरे ने कवर किया और हमारे पिक्चर की क्वालिटी जो है उसने कम नहीं होने दिया और काफ़ी अच्छा फोकस और शार्पनेस हमें मिली है। तो यहाँ पर इस कैमरे के अगर कंटिन्यूस शूटिंग स्पीड की बात की जाए तो 5 FPS जो है वो कंटिन्यूस शूटिंग स्पीड है, जो कि काफ़ी कम है, लेकिन फिर भी हमने इसे जितनी भी फोटोग्राफी की है सारी लाइव के ऊपर की है। कुछ जो है मैंने इस तरह के क्लिक भी लिए हैं जो कि रैंडम थे, वहाँ पर भी हमें पिक्चर क्वालिटी जो है काफ़ी अच्छी निकल कर आई है। यानी कि अगर आप जो इस कैमरे से कोई जूम लेंस लगाकर कोई भी आप जो है वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी या और इस तरह की कोई फोटोग्राफी जिसके अंदर जो है आपको काफ़ी ज़्यादा जूम रिक्वायर है या आपको जो है काफ़ी ज़्यादा FPS की रिक्वायरमेंट है, तो आपकी पिक्चर क्वालिटी जो है काफ़ी अच्छी निकल कर आने वाली है। तो यहाँ पर इस कैमरे की वीडियो क्वालिटी को टेस्ट करने के लिए हमने जो है सिनेमैटिक फैशन फिल्म जो है एक शूट की है, जिसके जो है यहाँ पर मैं आपको BTS दिखा रहा हूँ और एंड पे जो आपको इसकी फैशन फिल्म बनाकर दिखाऊंगा। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर ऑटो फोकस की बात की जाए तो फोकस बहुत अच्छा है, बहुत ज़्यादा एक्यूरेट इसका फोकस है और जो है ट्रैकिंग भी काफ़ी अच्छी है। इसके अलावा अगर वाइब्रेशन रिडक्शन की बात की जाए तो आप देख सकते हैं हमने कुछ शॉट जो है वो हैंड से लिए हैं, बाकी शॉट जो है हमने इसके अलावा ट्राईपोड के ऊपर जो है वो लगा कर लिए हैं, जिनके अंदर हमें क्वालिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिली है। और आप देख सकते हैं वाइब्रेशन रिडक्शन कितनी अच्छी है, कैमरा जो इतना ज़्यादा शेक नहीं हो रहा। इसके अलावा अगर ब्लर एंड बुके देखे जाएं तो वो भी काफ़ी अच्छे निकल कर आए हैं। इसके अलावा जो 85 mm लेंस होने की वजह से ब्लर एंड बुके और भी ज़्यादा एक्यूरेट और अच्छा निकल कर आया है।
जिस यहाँ पर अगर इसके फीचर की बात की जाए तो ये वाला कैमरा जो है 24 मेगापिक्सल का क्रॉप सेंसर कैमरा है, जिसमें जो है एक्स स्पीड 4 प्रोसेसर जो है वो यूज़ किया गया है। तो यहाँ पर इसकी कंटिन्यू शूटिंग स्पीड की बात की जाए तो 5 एफ पी एस जो है इस कैमरे की कंटिन्यू शूटिंग स्पीड है। तो यहाँ पर इसका मैक्सिमम I S O जो है आप जो है 25,000 तक जो है बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर अगर इसकी स्क्रीन की बात की जाए तो यहाँ पर इसके अंदर आपको जो है रोटेट स्क्रीन मिल जाती है, जो कि टच स्क्रीन भी है। तो यहाँ पर इसकी जो मैक्सिमम शटर स्पीड है वो आप जो है वन ओवर फोर थाउजेंड तक जो है बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर अगर वीडियो की स्पेक्स की बात की जाए तो यहाँ पर जो है फुल एचडी में 60 फ्रेम के ऊपर जो है इसके ऊपर जो है वीडियो शूट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो इस कैमरे के अंदर जो आपको फेस ट्रैकिंग मिल जाती है। तो यहाँ पर इस कैमरे के अंदर जो आपको एक्सटर्नल माइक की सपोर्ट भी मिल जाती है, जिसके अंदर जो आप यूट्यूब की वीडियो या व्लॉगिंग जो आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। तो चलिए अब जो इस कैमरे की प्राइस की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर अगर ये वाला कैमरा जो आप न्यू में बाय करना चाहते हैं ऑनलाइन या ऑफलाइन, आपको जो है फोर फिफ्टी डॉलर के राउंड बोर्ड जो है वो कहीं से भी मिल जाएगा। अगर आप जो है यूज़ में बाय करना चाहते हैं तो आपको जो है किट लेंस के साथ ये वाला कैमरा जो है थ्री हंड्रेड डॉलर के राउंड बोर्ड जो है कहीं से भी मिल जाएगा। तो आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी लाजमी कमेंट में बताइएगा। ये सारी पिक्चर इस कैमरे से मैंने निकाली हैं, उनका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहाँ से जाकर अभी डाउनलोड कर लें, इनको एडिट करके जो मुझे फॉरवर्ड करें, मैं आपको बताऊँगा कि इसमें आपकी क्या गलती है। तो आज की वीडियो हमारी यहीं तक थी, अगली वीडियो तक के लिए बाय।